इस वीडियो में दी हुई जानकारी internet से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपक पैप्टिक अलसर डिजीज और बहुत अधिक एसिड बनने से जुड़ी पेट की कुछ अन्य कंडीशन के इलाज के लिए इस्तिमाल किया जाता है। DDR-30 कैपसूल मिस्टर को दर्ड निवारक दवाओं के लंबे समय तक इस्तिमाल के कारण होने वाले पेट के अलसर और एसिडिटी की रोक थाम करने के लिए भी इस्तिमाल किया जाता है। यह प्रोटोन पंप इन्हिबिटर यानि की PPI के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की श्रेनी से संबंधित है। इस दवा को हो सके तो सुभा खाने के एक घंटे पहले लिया जाना चाहिए। डोज आपकी अंडिलाइंग कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉंस पर निर्भर करेगी। अगर आपके लक्षन जल्दी से ठीक हो जाते हैं, तब भी आपको निर्धारित अवधी तक इसका सेवन जारी रखना चाहिए। आप समय समय पर काम मातरा में भोजन करके इलाज की कुशलता बढ़ा सकते हैं, और जैसे चाय और कॉफी जैसे कैफीन युक ड्रिंक्स और मसालेदार या फैटी खाना खाने से बच सकते हैं। इस दवा के साथ देखे जाने वाले सबसे सामानने साइड इफेक्ट में मिचली आना, उल्टी, पेट फूलना, यानि की गैस बनना और डायरिया, यानि की दस्ट शामिल हैं। ये लक्षन आम तोर पर हलके होते हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या नहीं जाते, तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें। लंबे समय तक इस दवा के इस्तिमाल से साइड इफेक्ट का जोखिम बढ़ सकता है। उदाहरन के लिए एक वर्ष से अधिक समय तक इस दवा का इस्तिमाल आपके हड़ी के फ्रेक्चर का जोखिम बढ़ा सकता है, विशेश रूप से हाई डोज के साथ। घडियों की क्षती यानि की ओस्टियो परोसिस को रोकने के तरीकों जैसे केलशियम और विटमिन डी सप्लीमेंट लेने के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको लिवसंबंधी गंभीर समस्याएं हैं, HIV के लिए दवाएं ले रहे हैं और अतीत में इसी तरह की दवाओं से कभी अलजिक रियेक्शन हुए या हड़ी के नुकसान यानि की ओस्टियो परोसिस से पीडित है तो आपको अपने डॉ आने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बे धन्यवाद